Chrome open कर लेना है Chrome open करके e-census लिखना है e-c-e-n-s-u-s dot i-n e-census dot in इसको address बार पर टाइप करके आपको interface करना interface करने के बाद आपका वहाँ पर आता है email id और mobile number तो आपको अपना वहाँ पर mobile number डालना है पहले वहाँ mobile number डाल जे उसके बाद उसके बाद पासवर्ड में डाल जाएगा 12345678 इसके बाद आपको sign-in पर क्लिक करना है sign-in पर जैसे क्लिक किजएगा आपके पास एक OTP जाएगा जैसे sign-in हो जाता है तो यहाँ यह आपका dashboard खुल किया जाता है dashboard पर आपको दिखेगा आपका enominator कितना है आपका enominator कितना sign किये है rural पर क्या है उसके बाद अब यहाँ पर आपको करना होता है area allotment तो area allotment पर आप यहाँ पर जाएगे area allotment पर इसको हम क्लिक करते हैं पर आपको दिखेगा new allotment तो new allotment पर click करते हैं new allotment पर click करने के बाद यहाँ पर आपका खुल के आ जाता है select gram panchait तो इसको click किजेगा तो जो आपका assigned है वही panchait आपको दिखेगा तो आपका जैसे उसके बाद उस panchait पर जितने गाउँ है वह गाउँ दिखेंगे तो एक गाउँ यहाँ से select करना है उसके बाद यहाँ पर pin code tap करके select करना है इसके बाद आप का इस गाउँ पर कितना expected आदमी है अगर यह पता है तो भर देजिए एक्स्पेक्टेड आदमी है टोटल हाउसोल्ड यहाँ पे जो दिख रहा है यह हाँ यहाँ पे टोटल हाउसोल्ड बढ़ दीजिए कितना घर है उतना घर यहाँ पे बढ़ दीजिए उसके बाद आपका यह जो विलेज है विलेज आईजेटीज रहेगा अब आपको करना है यहाँ पर इनुमिनेटर को सेलेक्ट करना है कि कौन सा इनुमिनेटर इस गाउं पर आपका सर्वे करेगा तो इनुमिनेटर सेलेक्ट करके आपको सम्मिट यहाँ पर जो दिख रहा उस पर क्लिक कर देना है सम्मिट पर हाँ जैसे आप सम्मिट करते हैं तो आपका दिखता है सक्सेस एरिया हैज बिन एसेंड सक्सेस फुली